नमस्कार दोस्तो दोस्तो अगर आप भी चीके पढ़ते हो तो इस वीडियो को अंते तक जरूर देखें दोस्तो इस वीडियो में मैं आप से पोचूंगा दस इंटरेस्टिंग जी के सवाल और साथ में उनका जवाब भी बताऊंगा दोस्तो हर जवाब देने के लिए आपके बास पूरे पांच सेकेंड होगे जादा समिच से ये दो वीडियो को पोच भी कर सकते हैं तो इचली दोस्तो इस कमाल की वीडियो को सुरू करते हैं सवाल नमबर एक बारत में एक व्यक्ति कितनी बार प्रदान मंतरी बन सकता है और हाँ दोस्तो आने वाले सवालों में किसी का भी जवाब जानते हैं तो कमेंट में चरूर बताएं सवाल नमबर एक का सही जवाब है भारत में कोई भी योग्य व्यक्ति कितनी बार भी भारत का प्रदान मंत्री बन सकता है सवाल नमबर दो IC का फुल फॉर्म क्या होता है सवाल नमबर दो का सही जवाब है IC का फुल फॉर्म इंटेग्रेटिड सर्किट होता है सवाल नमबर तीन Windows का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों सवाल नमबर तीन का सही जवाब है Windows का फुल फॉर्म वाइट इंटेग्रेटिव नेटवर्क होता है सवाल नमबर चार कौन सा सहर अंगूर की पेदवार के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों सवाल नमबर चार का सही जवाब जानने से पहले अगर ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में पैल आइकन को भी दबा लीजे दोस्तों सवाल नमबर चार का सही जवाब है नासिक जो की अंगूरो की पेदवार के लिए प्रसिद्ध है सवाल नमबर पांच पर्मानुबम किस देश ने पहले बनाया था? दोस्तों इसका सही जवाब है पर्मानुबम सबसे पहले अमेरिका ने बनाया था सवाल नमबर च्छै नीली करांथी का सम्मद किस छेक्तर से है? दोस्तों इसका सही जवाब है नीली करांथी का सम्मद मतस्य पालन से है सवाल नमबर साथ मोहन जोद्रो को अन्य किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों इसका सही जवाब है मोहन जोद्रो को मरतु का टीला के नाम से भी चाना जाता है सवाल नमबर आठ दोस्तों सवाल नमबर आठ देखने से पहले अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कर दीजे साथ में सेर भी कर दीजे सवाल नमबर आठ है तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आजा दिदूँगा यह कतन किसका है दोस्तों इसका सही जवाब है यह कतन सुबा संदर बोस का है सवाल नमबर नो सिंदु गाटि के लोग किस वरक्स की पूजा करते थे दोस्तों इसका सही जवाब है सिंदु गाटि के लोग पीपल की पूजा करते थे हमारा आगरी और डबल मेनिंग सवाल है इसका अगर अब जवाब जानते हैं तो कमेंड में जुरू बताएं लड़की के कौन से अंग से सब बे सब बे निकलता है दोस्तों इसका सही जवाब है लड़की के ही नहीं हर किसी के आँखों में संकर्ण होने से सब बे सब बे दरंगा प्रताद निकलता है